थर्टी का फाइदा होता है ये नुकसा अर्च विदाउट यूमन बे वान पहले ही दिन बिना इंसान के थर्टी पर एक विनाज जैसा मन्सर होगा इंसानों द्वारा बनाई गए हर चीज बे लगाम हो जाएगी ट्रांस्पोर्टेशन इस थर्टी पर पूरी तरह से थम जाएगा इंसानों द्वारा होने वाले हर काम बंद हो जाएगे इंसानों के ना होने की वज़े से थर्टी पर से बिजली धीरे धीरे चली जाएगी और थर्टी पर अंधेरा होने रगेगा हाला कि सोलर प्लेट्स की वज़े से कुछ महिनों तक बिजली आती रहेगी पर कुछ महिनों बार वो भी बंदन जाएगी और समूची धर्ती अंधीरे के आगोश में समा जाएगी बिजली ना रहने के वज़े से पूरी दुनिया के सभी सेलफ फोन, टीवी टार, रेडियो बंद हो जाएगे इंटरनेट सिवा बंद हो जाएगी धर्ती पर से मानव निर्मित रेडियेशन पूरी तरह खत्म हो जाएगा इंसान न होने की वज़े से अंतरिक्ष में मौजूद सभी सेटलाइट अंतरिक्ष में ठकरा कर नश्ठ हो जाएगे एक साल के अंदर सभी सेटलाइट नश्ठ हो जाएगे एक महीने बाद इंसानों के नहोने के एक महीने बाद दुनिया की सभी नदियों में साफ पानी बहना शुरू हो जाएगा नेचर अपना काम करना शुरू कर देगी धर्ती पर से पॉल्यूशन का स्तर एक तम नीचे आ जाएगा किसे भी प्रकार का रेडियेशन न रहने की वज़े से तीन महनों में ही कई सारे सूक्ष मिजीव और पक्षियों की संख्या में पृत्थी होगी हर जगह पेड पौधे उगने लगेंगे वन्य जीवन एक पार फ्रेस से जीवन्त हो उठेगा पूरी धर्ती, हरी भरी और प्रेदूशन मुख्थ होने लगेगी एक साल बार एक साल के बाद सर्दी, गर्मी और बारिश के मौसम में अंतर आ जाएगा समुद्रों नदियों में जल जीवन फिर से बढ़ने लगेगा मानवद्वारा बनाई गई हर चीजों पर कुद्रत अपना असर दिखाना शुरू कर देगी धीरे धीरे इमारतों का नाश होना शुरू हो जाएगा दस साल के बाद दस साल के बाद पूरी दुनिया में धर्ती हरे कलर की दिखने लगेगी मानवद्वारा काट दिये गए जंगल एक बार फिर से हरे भरे हो जाएंगे संकट में पड़ी हर जीवों की प्रजातियां फिर से बढ़ने लगेंगी धर्ती के मौसम में बहुत बड़ा अंतर आ चुका होगा नदिया, तालाब और सरोवर फिर से पानी से भजाएंगे प्रदूशन खत्म हो जाने की वज़े से रात में आस्मान एक दम साफ नजर आएगा गर्मी में कमी आ जाएगी 25 साल के बार 25 साल के बार जितनी भी रोड सड़क है वो सारे पौधों से ठक जाएंगे क्योंकि उन पौधों को काटने वाला कोई नहीं होगा धीरे धीरे शहर हो या गाउं सभी जंगल में परिवतित हो जाएंगे जानवरों का संसार पहले की तरह फलने भूलने लगेगा और वो लोग अपनी मर्जी से जितना चाहे भाग सकेंगे 50 साल के बार 50 साल के बार धर्टी को पहचानना मुश्किल हो जाएगा हमारी धर्टी किसी एलियन प्लैनेट से कम नहीं लगेगी धर्टी पर से मानव निर्मित ग्रीन हाउस गयास का लगभग खात्मा हो चुका होगा प्लास्टिक बैक्स पूरी तरह से डिकम्पोस हो चुकी होगी वही प्लास्टिक बोटल और ऐसी कड़ी सारी चीजों को डिकम्पोस होने में हजारों साल लगेंगे पूरी दुनिया में समुद्र का स्तर एक फीट तक बढ़ चुका होगा प्रिच्वी पर मानव द्वारा बनाये गए सारे डैम तूट जाएंगे जिसके कारण कोई भी नदियो नाले सूखे नहीं रहेंगे सौ साल बार सौ साल बार धर्थी के सभी जंगल बेहत खने हो चुके होंगे वन्नी जीवों में संतुलंग बन चुका होगा धर्थी पर के सभी मौसम का बदलाव समय पर होने लगेगा मानव जाती के अंतिम दिनों के मुकाबले ठंड अमस्यादा होने लगेगी धर्थी पर इंसानों द्वारा बनाई गई कुछ चीजों को छोड़कर बाकी सारी चीजों का नामों निशान मिच चुका होगा फिर भी कई सारी चीज़ें ऐसे भी होंगी जिसे खत्म होने में 200 से 300 साल लगेंगी 300 साल के बाद 300 साल के बाद मानव निर्मित सभी डायम और बिल्डिंग, एफिल टावर, सब कुछ टूटकर धर्थी के नीचे दप चुके होंगे कॉंक्रीट के जंगल की जगा अब हरे भरे जंगलों नी ले ली होगी अलग-अलग पंशियों की प्रजाती वापस आ जाएगी इस तरह जानवरों की भी कई सारी नई प्रजातियां जन मिलेंगी हमारे जाने के बाद सिर्फ धर्थी पर के जीव को ही फायदा नहीं होगा बलकि पानी में रहने वाले जीवों को भी फायदा होगा 500 साल बार 500 सालों बार धर्थी पर मौझूद कुछ बच्चे कुछे इमारतों की जगर भी जंगल आ चुके होगे और हजारों साल बार ऐसा लगेगा कि धर्थी पर कभी इंसान थे ही नहीं सिर्फ उनकी कुछ पत्थरों की मूत्या देखने को मिलेगी वो भी जादातर पौधों से घिर चुकी होगी अब अगर कुछ बचा होगा तो वो सिर्फ प्लास्टिक ही होगा जो आने वाले हजार साल में नश्ठ हो जाएगा नेचर से हमने जो कुछ भी छीना था वो सभी चीज़े नेचर हमसे वापस ले लेंगी धर्ती पर से इंसान की नसल ऐसे गायब हो जाएगी मानो कभी इंसान धर्ती पर थे ही नहीं अगर कुछ हजारों लाखों सालों बाद धर्ती पर इंसान जन्म लेता भी है तो उनको पता भी नहीं चलेगा कि इस धर्ती पर कभी इंसान थे अब सवाल ये आता है कि क्या हमें से पहले यानि कई लाग साल पहले भी इंसान धर्ती पर थे हो सकता है जो भी हो पर एक बात तो पक्की है कि आज इंसानों ने धर्ती को पूरी तरह से खराब करके रख दिया है जो हमारे बिना फिर से सुन्दर और स्वच्छ हो जाएगी धर्ती पर से इंसानों का पूरी तरह से खात्मा होना थोड़ा आसंभव है पर अगर ऐसा नहीं होता है तो इसकी वज़े से आने वाले 500 सालों में धर्ती पर ये वन्ने जीव पूरी तरह से खत्म हो जाएगे अगर आज हम ये बात समझी नहीं कि धर्ती सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बलकि अन्ने जीवों के लिए भी है तो आने वाले कुछ सालों में हमें उनका नामों निशान भी नहीं मिलेगा आखिर इतनी दरक्की करके इंसान क्या कर लेगा हम सभी को हमारे इस धर्ती को साफ सुत्रा रखना चाहिए ताकि सभी जीव अपना जीवन अच्छे से गुजा सके आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेर सरूर करें और नेचर और वन्य जीवों के प्रती अपने जिन्मेदारी को अवश्य पहचाने और जितना हो सके उतना नेचर को कम से कम नुपसान पहुचाए